नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो वीडियो है मेरा वो ये है कि आप एक motor को multimeter से कैसे चेक कर सकते हो कि उसकी जो वेंडिंग है वो सही है या ख़राब है। अब मान के चलिए आप किसी रिपेयरिंग के शॉप पे गए और शॉप वाले ने आपको बता दिया कि आपकी जो motor की वेंडिंग है वो ख़राब हो चुकी है, लेकिन आप उसे multimeter से कैसे चेक कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से जैसे मैं आपको तरीका बताऊंगा इस तरीके से आप कूलर की motor, आपकी जो cooling fan है उसकी motor, आप कोई सी भी motor को चेक कर सकते हैं। यहाँ की आपकी जो फ्रिज की motor होती है, जो कंप्रेसर होता है, उसको भी आप इसी तरीके से चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए आपको तीन वायर देखने के लिए मिलती है और किसी किसी motor के अंदर आपको चार वायर देखने के लिए मिलती है। तो देखिए चार वायर कौन सी होती है, उसमें से एक वायर अगर देखिए यहाँ पर अब तीन वायर है तो यानी कि इसके अंदर जो है, जो हमारी चौथी वायर है वो एक वायर के अंदर शॉर्ट कर दी है अंदर से ही। अगर अंदर से ही शॉर्ट कर देते हैं तो यहाँ पर हमें तीन ही वायर देखने को मिलती है, जबकि इसमें होती चार ही वायर है, क्योंकि एक इसमें स्टार्टिंग वेंडिंग होती है और एक हमारी रनिंग वेंडिंग होती है, यानी कि एक स्टार्टिंग और एक रनिंग, तो दो वेंडिंग होती हैं। तो दोनों में से आपको पता है कि जब वेंडिंग को हम बांधेंगे तो उसमें दो वायर निकलती है, शुरू की और लास्ट की। तो इस तरीके से वहाँ पर चार वायर होती है। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर आप इसे multimeter से चेक कैसे कर सकते हैं, तो आप इसको कंटिन्यूटी की मोड पे लाएंगे। ये देखिए कंटिन्यूटी पे ला दिया मैंने, जो बीप वाला साइन होता है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, multimeter की कोई सी भी जो है इसके ऊपर जो पिन रख देंगे और यहाँ पर हम रीडिंग चेक करेंगे। ये देखिए तो यहाँ पर हमें रीडिंग दिखा रहा है, देखिए यहाँ पर भी हमें रीडिंग दिखा रहा है। अब हम ये कैसे चेक करेंगे कि हमारी motor ये प्रॉपर सही है या नहीं है, और यहाँ पर जब हम चेक करेंगे तो भी हमें रीडिंग आ रही है, यहाँ चेक करेंगे तो भी रीडिंग आ रही है। अब देखिए हमें रीडिंग इस तरीके से देखनी है। अब देखिए जैसे मैं यहाँ पर मीटर को रख रहा हूँ तो यहाँ पर जो हमें रीडिंग मिल रही है वो मिल रही है हमें देखिए तीन सौ उनतीस के आसपास, यानी कि तीन सौ उनतीस यहाँ पर रीडिंग आ गई। अगर मैं ब्लैक वाले वायर पर चेक करता हूँ तो यहाँ पर हमें रीडिंग मिल रही है तीन सौ साठ के आसपास। अब यानी कि तीन सौ उनतीस और तीन सौ साठ तो टोटल होती है ये हमारी छः सौ सत्तर अस्सी के आसपास ये रीडिंग हमारी बैठ जाती है, नब्बे के आसपास। तो अब हमें क्या करना होगा कि जैसे कि यहाँ रीडिंग आई हमारी तीन सौ तीस, यहाँ पर हमारी रीडिंग आई तीन सौ साठ के आसपास। अब हमें क्या करना होगा, ये ब्लू और जो जैसे कि इस पे रीडिंग आ रही है तीन सौ तीस, इस पे ब्लैक वाले पे रीडिंग आ रही है तीन सौ साठ, तीन सौ उनसठ के आसपास। तो अब हमें ये दोनों प्रोब जो है इसके ऊपर रखनी होगी, यानी कि जो इन दोनों की रीडिंग है वो टोटल आनी चाहिए। देखिए अब वहाँ पर टोटल आ रही है हमारी छः सौ पिचासी, तो इसका मतलब ये है कि ये वेंडिंग एकदम सही है। अगर आपको कोई ये कहता है कि इसकी वेंडिंग ख़राब हो चुकी है तो इसकी वेंडिंग प्रॉपर सही है, क्योंकि रीडिंग प्रॉपर बराबर आ रही है। यहाँ पर हमारी जो रीडिंग आ रही है और यहाँ पर भी रीडिंग सही आ रही है, और जो अब हम इसको दोनों को लगा रहे हैं तो हमारी रीडिंग टोटल भी सही दिखा रहा है।
यानी कि कोई बीप नहीं बोल रहा है इसके अंदर। अगर बीप बोलती है तो हमारा जो motor है वो ख़राब है। और रीडिंग हमारी 300 और 400 500 के बीच में आ रही है तो हमारी motor एकदम बढ़िया है, कोई भी प्रॉब्लम उसमें नहीं है। और जिस तरीके से मैंने आपको चेक करने के लिए बताया, देखिए एक बार और मैं बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर रीडिंग आ रही है, देखिए हमारी तीन सौ उनतीस तीस, यहाँ पर रीडिंग आ रही है हमारी देखिए तीन सौ साठ या अट्ठावन के आसपास। अब जब मैं इन दोनों पे ही लगाऊंगा तो हमारी रीडिंग टोटल आनी चाहिए, यानी कि 300 कुछ की जो रीडिंग दोनों में आ रही थी वो टोटल यहाँ पर आ गई देखिए छः सौ पिचासी। अब यहाँ पर इस motor में क्या कमी है, motor ख़राब है ये, लेकिन हमें वेंडिंग चेक करनी थी इसकी। अब इसकी motor में क्या प्रॉब्लम है, ये देखिए जाम चल रही है, यानी कि जो इसके बुश हैं वो ख़राब हो चुके हैं। तो उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है कि बुश और सापट आप कैसे चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए motor हमारी सही है इसकी वेंडिंग, और बुश और सापट इसका अगर हम डाल देंगे। अब देखिए यहाँ पर जब मैं इस तरीके से इसे ऊपर नीचे कर रहा हूँ तो इसमें पिले नहीं है, यानी कि अगर ये हिलेगी तो इसमें पिले होगी, अगर पिले नहीं है, आप देखिए अगर पिले नहीं है तो हम इसकी अगर सफाई कर देंगे अच्छे तरीके से, तेल वेल लगा के इसको खोल के सही कर देंगे तो प्रॉपर एकदम बढ़िया motor हो जाएगी, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।